नशकार NDTV इंडिया के इस खास रिपोर्ट में आप सभी का स्वागत है और अभी हम जहाँ पर मौजूद हैं यह है MTHL यानि मुंबई ट्रांस हाबर लिंक रोड और इस एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट में आपको हम बताएंगे कि किस तरह से यह जो MTHL का ब्रिज है वो शुरुवत होती है जो आप देख रहे हैं यहाँ पर इस बृज से होते हुए दूसरी तरफ अगर हम आपको धिखा सकें वह नवी मुंबई को यह पूरी तरह से कनक्ट होती यह एक सी ब्रिज है जो मुंबई से नवी मुंबई के बीच में कनेक्टिविटी के लिए बनाई गई है इसका किस तरह से असर होगा क्या कुछ काम हो चुका है जैसे कि मैंने कहा 95 प्रतिशत के आस्पात यह कहा गया है कि जो स्ट्रक्चर है वो पूरी तरह से तयार है इसी साल के अंत तक लोगों को यह मिल जाएगा इसी बारे में बातचीत करने के लिए हमाई साथ ममारी के कमिश्णर आए सब बहुत बहुत शुक्रिया इंटी टेवी से बात करने के लिए पिछली बार जब हम आए थे तब हम समुद्र के बीच में से दिखा रहे थे कुछ काम चल रहा था यह कुछ महीनों पहले की बात है लेकिन अब हम गाडी से आये हैं जो अभी तक नहीं संभव था तो तो मुंभई से हम गाड़ी से आए नवी मुंभई तक यानी लगभग जो पूरा स्ट्रक्चर है जो धाचा है वो तयार हो चुका है क्या कुछ बता सकते हैं कितना प्रतिशत काम हुआ है और क्या कुछ हो चुका है अभी फिलाल 95% में ने 95 प्रतिशत का काम पूरा हो चुका है और स्ट्रक्चर का काम लगभग पूरा हो चुकी है और कल हम लोग ये में लेंड अफ मुंबाई को में लेंड अफ उंडिया को मुंबाई को जोडने वाला हैं करश हम को चुक्त फिश जो काम है लोऊड दॉड के कॢम का काम है लेक्टिक य काम है इंटरेशल ट्रांसपोर यूँ इंटेर सुट्रॉट शिस्टम व्हीं इलेक्ट्रोनिक सिस्टम और थखने ८ुण क्भगी रहेगा तो यह हम लोग जो टार्गेट किया थे दो साल पहले कि डिसमबर इस साल का अंत तक पुरा करने का सो अभी भी पॉसिबल है हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि डिसमबर तक पुरा करके देश को समत्पित करें तो यह जो प्रजेक्ट है वो डेडलाइन के अंदर हो रहा और इसके अलावा जो इकोनॉमिक प्रभाव होगा उसके बारे मागर अब बता सोगे यह करेक्ट करेक्ट के बारे में अब बोलते हैं सो मुंबाय का करनेक्टिविटी पुने से होगी में मरीजियन से होगी और गौवा की तरफ भी यह कोश्टल नाट जो होने वाल उसको हम बोलते हैं कि नाट्सव सिटी है इसके तरफ से इसके वज़े से एस्ट वेस्ट कनेक्टिविटी होने वाला है यूचर में यह एक बहुत मेजर संभावना है तुसरा है कि एकनोमिक ग्रोथ का इंपक्ट जो रहेगा इदर यह इंजिरिंग मारवल तो है यह प्रिज उसके कंस्टेंट है सो लैंड का स्केर्सिटी है जमीन की एक्टम इवल्विल इटी बहुत कम है बिल्कुम फिर यह प्रिज क्या करेंगी मुंबएको में लैंड से जुड़ेगी आरों बारा 15 मिनिट के अंदर हूँ अभी आग देखिए 12-15 मिनिट अपने को कम बहुत बार बां इसकी वजह से यह वजए से संभव होगा और उम्मीद करता हूं कि महाराष्टा और इंडिया के लिए भी बहुत बड़ा इंपीटस देने वाले बिर्च जही है बिल्कुल जो दो से धाई घंटे का समय आपको लगता था वह 15-20 मिनिट में हो जागा यानि घंटों का जो आपका सफर था वह मिंटों में अब हो जागा उसका प्रभाव आप द देश में होगी पहली भाव भारत में होने वाला है वह अगर आप बता सके क्या कुछ यहां पर देखने मिलेगा क्या कुछ नए टेकनोलोजी का इस्तमाल किया जा रहा है एक तो आर्थोट्रोपिक स्टील डेक मैंने पहले भी बोला था वो तो पहले बार इंडिया में वो ज़रूरत नहीं पड़ेगी डिरेक्टल आइसी 80 km के स्पीड से हम लोग जा सकते हैं यह इसके अलावा स्ट्रक्चरल लिया ना एक्चली इसमें काफी सुपर लेटिव से हैं जो स्ट्रैंड्स का स्टील का स्टैंड्स हमने जो किया था इस्तेमाल किया एक्चली वो प आङरू सबस्टिव कि घा समुद्र के पाहले बार इतना बड़क प्रजेक्ट नी इद्या में किया हैं यह नया तरिकी चैलेंजर स्टेम हैं ये काय की ऑ एक्जांपल शेजर्नल तु competent काफी सिजनल चलेंज साथ झो साथ बो अर बैर का चलेंज क्रेंज अरूसी सिकने शोता है वर्कर्स को इंजिनियर्स को टीम्स को तेम कंद करना पर भी वे सो ँष गए सो तो वोते बी वेसे भी मुश्किल था काम करना उसके अलावा इंजिनिरिंग काले चालेंज थे लेकिन हमारा टीम ने काफी मेहनद करके काम किया है और राज्य सरकार के एक्चुली सपोर्ट से यह काम हो गया है जादर इसका अलावा तो यह हो नहीं सकता आपने कहा जो हमने जसे तरह से बताए कि समुद्र की बीच में काम करने में कितने दगकते होती हैं हो सारी चीज़ा बताई आपने भी बताए कि 95 प्रतिशत काम हो चुका हम गाड़ी से वहां से निकले थे आए हैं और यह आगे तक जुड़ जाएगा जैसे कि आपने कहा इसके शुरुआत भी की जाएगी तो अब जो 5 प्रति प्लान किया उसी सबसे चल रहा है तो कोई दिकत नहीं इसमें मांसुन में हम लोग रोड का काम नहीं कर पाएंगे तर्ट बिकास डट इस नाट पॉसबल बिकास रोड खराब हो जाता है और एलेक्ट्रिक का काम काफी अभी हम लोग सुरू करने वाले हैं वह भी आवार कि गुल गया था आपको बोलना और इन एडिशन और क्या था आपको क्या कुशन को था और क्या क्या पांच प्रितिशत में काम नहीं और प्रिश्चत में बेसिकली अभी अलेक्ट्रिकल वर्क है और रोड का वर्क है बस उतना ही बाकी है ओपन टोलिंग बूत वाला जो पहले हमें पता चला था कि यहां पर दीवार बनाई जाने वाली थी लेकर अगर हम तस्वीरों में दिखाने के कोशिश भी करेंगे बाद में कि जो फ्लमिंगो जहां पर वो रहते हैं समुद्र का नजारा है हम भी सुबह आये हुए हैं दूप है लेकिन उसको यह कंटिन्यू किया होता तो फिर हमने सोचा कि यह दो रिजन से नंबर एक सीनिक ब्यूटी तो हई 22 किलोमेटर आप लोग कुछ नहीं देख सकते तो पबलिक चोडने वाले नहीं हमको और दूसरा उससे अलावा एक्शली जब दिवाल बहुत बड़ा बनता है हाइट उस सब्सक्राइब करें तो आने वाली पीडियों के लिए इसे सोच कर बनाया गया है और जैसे कि मैंने कहा घंटों का जो सफर है वह में होगा आप मेरे पीछे देखिए इस खूबसूरत मॉंबई की जो पूरी स्काइलाइन है वह आप इस ब्रिज के जरीए देख सकते हैं औ और 15-20 मिनट में जो घंटों का सफर है 2-5 घंटे का वो 15-20 मिनट में हो जाएगा यह जो MTHL ब्रिज है पिछली बार हमने आपको समुद्र से दिखाया था अब गाड़ी लेकर यहां पर पहुँचे हैं जो स्ट्रक्चर है जो धाचा है वो आप तयार है और नवेंबर या काम जारी है और NDTV में एक्स्क्लूजिवली आपको यह बता रहे हैं कि काम कहां तक पहुचा है किस तरह से यह दिखेगा क्या कुछ इसमें रहने वाला है और आगे जाकर इसका कितना प्रभाव पढ़ेगा MTHL ब्रिज से कामरा पोर्शन राजन रिद्यालकर के साथ सोहित मश्रा इंट TV India